Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे विटामिन डी टेस्ट क्यों किया जाता है या आपको विटामिन डी टेस्ट क्यों करवाना चाहिए। उसका जो सबसे पहला कारण यह है कि यदि आपकी हड्डियों में दर्द रहता है तो आपको विटामिन डी टेस्ट ज़रूर करवाना चाहिए, क्योंकि हड्डियों में विटामिन डी की कमी से, कैल्शियम की कमी से दर्द होता है। दूसरा यह कि यदि आपकी पीठ में दर्द रहता है, कमर में या बदन में दर्द रहता है, तो ये भी विटामिन डी की कमी का एक लक्षण होता है। उसके अलावा यदि आपकी हड्डियों में या हाथों में या पैरों में सूजन आ जाती है तो ये भी विटामिन डी की कमी का एक लक्षण होता है, इसमें आपको विटामिन डी टेस्ट करवाना चाहिए। उसके अलावा यदि आप बहुत जल्दी थक जाते हैं, बहुत जल्दी थकान हो जाती है, कमज़ोरी हो जाती है, आपका काम करने में मन नहीं लगता है, तो इसमें भी हो सकता है कि आपके शरीर में विटामिन डी की कमी हो। उसके अलावा कमज़ोरी एक लक्षण होता है जिसमें विटामिन डी टेस्ट करवाना बहुत ज़रूरी होता है। उसके अलावा जो लोग ओल्ड एज हैं, जिनकी हड्डियों में कमज़ोरी आ जाती है या जिनमें किसी तरीके की परेशानी है, उनको भी विटामिन डी टेस्ट करवाना चाहिए। साथ साथ में यदि आपके शरीर में हड्डियों में किसी तरीके का फ्रैक्चर हो गया हो, हो सकता है आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो, ये कारण हो, इसी वजह से आपको फ्रैक्चर हुआ, तो अभी आपको विटामिन डी टेस्ट की ज़रूरत होती है। उसके अलावा यदि आपको ऑटो इम्यून डिजीज़ है, जैसे कि अर्थराइटिस है, गाउट है, गठिया है, तब भी आपको विटामिन डी टेस्ट करवाना चाहिए, क्योंकि काफ़ी बार देखा गया है विटामिन डी की कमी जो होती है इन बीमारियों को बढ़ावा देती है। उसके अलावा यदि आपको गुर्दे की बीमारी है, किडनी में किसी तरीके के बार बार इन्फेक्शन होता है, पेशाब में बार बार इन्फेक्शन होता है, तब भी आपको विटामिन डी टेस्ट करवाना चाहिए, क्योंकि जिन लोगों को गुर्दे की बीमारी होती है उनके शरीर में कैल्शियम की या कमी हो जाती है, जिस वजह से विटामिन डी टेस्ट आपको बताता है कि कैल्शियम की कमी है कि नहीं है। उसके अलावा जिन लोगों को हार्ट की बीमारी है, ब्लड के प्रेशर की बीमारी है, उनके लिए भी विटामिन डी टेस्ट बहुत ज़रूरी होता है। साथ साथ में यदि जो लोग प्रेग्नेंट हैं या जो महिला दूध पिलाती हैं तो उनके शरीर में भी कैल्शियम की कमी होने के ज़्यादातर चांसेस होते हैं, तो इसलिए उनको भी विटामिन डी टेस्ट ज़रूर करवाना चाहिए। साथ साथ में यदि आपके बाल झड़ते हैं, बाल टूटते हैं, बालों में परेशानी है, तब भी आपको विटामिन डी टेस्ट की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि हो सकता है कैल्शियम की कमी से ऐसा हो रहा हो। उसके अलावा डिप्रेशन एक बहुत बड़ा कारण है जिस विटामिन डी का, जिसकी वजह से यदि विटामिन डी की कमी है तो दिमाग सही से काम नहीं करता है और ऐसे लोगों को डिप्रेशन की बीमारी और बढ़ जाती है। उसके अलावा चिड़चिड़ापन होने पर विटामिन डी टेस्ट ज़रूर करवाएं, या फिर आपके शरीर में खून की कमी है, खून की कमी यदि है तो उसमें क्या होता है कि विटामिन डी का लेवल भी हो सकता है कम हो, या फिर विटामिन डी की कमी की वजह से भी खून की कमी हो सकती है। और उसके साथ साथ में जो लोग एसी में बहुत ज़्यादा बैठते हैं तो ऐसा पाया गया है कि एसी या ठंडे मौसम में रहने वाले लोगों के शरीर में विटामिन डी की कमी होती है, क्योंकि उनको पर्याप्त मात्रा में सनलाइट नहीं मिल पाती है।
उसके अलावा यदि आपकी एज 30 साल से ऊपर है तो आपको साल में एक बार विटामिन डी टेस्ट ज़रूर करवाना चाहिए, क्योंकि ये आपको बताएगा कि शरीर में विटामिन डी की कमी है कि नहीं है। यदि कमी है तो उसी तरीके से आप सप्लीमेंट ले सकते हैं और विटामिन डी की कमी की पूर्ति कर सकते हैं। अब यदि हम बात करें कि विटामिन डी टेस्ट दौरान क्या किया जाता है, विटामिन डी टेस्ट कैसे होता है लैब में, तो उसके लिए नॉर्मल आपको खून की ज़रूरत होती है, जो नॉर्मल ब्लड आपके जो फ्लेबोटॉमिस्ट आपके जो होता है हाथ से निकालते हैं और उसका परफॉर्म होता है, एक दिन के अंदर रिपोर्ट आ जाती है और इसकी कॉस्टिंग लगभग हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये के बीच में हो सकती है। इसके लिए यदि हम बात करें आपको कौन से डॉक्टर को दिखाएंगे, तो इसके लिए जनरली जो फिजिशियन होते हैं, जनरल फिजिशियन आपके पास में, आप उनसे इसके बारे में रिपोर्ट के साथ में कंसल्ट कर सकते हैं। सो उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें। With this thank you very much for watching Healths Rainbow.